नमस्कार साथियों, स्वागत आपका हमारे YouTube channel library science education में। जैसा कि दोस्तों आपको पता ही होगा कि हमारे इस चैनल पर ऑल इंडिया में जितनी भी गवर्नमेंट संबंधी वैकेंसी निकाली जाती है उन सभी वैकेंसी को कवर किया जाता है। हाल ही में रेलवे की ओर से एक नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है। यह नोटिफिकेशन आपका 31 जनवरी 2024 को जारी किया गया था, जिसमें रेलवे टेक्नीशियन के टोटल 9000 पदों पर जो भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। इसके लिए आपके आवेदन कब से शुरू होंगे, कौन-कौन इसके लिए आवेदन कर सकता है, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, इसके एग्जाम कब तक लिए जाएंगे, इसका पूरा शेड्यूल इन्होंने जारी कर दिया है, जिसके बारे में आपको डिटेल से जानकारी देंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि यह नोटिफिकेशन आपका मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की ओर से जारी किया गया, जिसमें आपके टेक्नीशियन के टोटल 9000 पोस्टें दी गई हैं। इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो 31 जनवरी 2024 को जारी किया गया था। यह नोटिफिकेशन आपका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हुआ है। इसका जो डिटेल में नोटिफिकेशन है वो फरवरी माह के अंदर अंदर जारी कर दिया जाएगा। और इसके जो ऑनलाइन आवेदन है, अगर हम इसके ऑनलाइन आवेदन की बात करें तो यह आपके मार्च या अप्रैल में स्टार्ट हो जाएंगे। तो जो भी विद्यार्थी यहाँ पर टेक्नीशियन की पोस्ट पर आवेदन करना चाहते हैं वह मार्च से अप्रैल के बीच में इसके जो ऑनलाइन आवेदन है वो कंडक्ट कराए जाएंगे। काफ़ी सारे बच्चों के यह डाउट है, जैसे कि एएलपी रेलवे में एएलपी की जो पोस्ट आई थी उसके लिए आपका जो सीबीटी एग्जाम रखा गया था वो फर्स्ट और सेकंड रखा गया था। उसी तरह से काफ़ी सारे बच्चों के यह डाउट है कि इस जो 9000 टेक्नीशियन की पोस्टें हैं इसमें आपका सीबीटी एग्जाम कैसे लिया जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर इन्होंने 3 नंबर पॉइंट में इन्होंने सीबीटी का एग्जाम के बारे में बात की है, जो कि अक्टूबर से लेकर दिसंबर माह के बीच में कंडक्ट कराए जाएंगे। यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं बोला गया कि आपका सीबीटी एग्जाम फर्स्ट या सेकंड होगा। इसमें आपका ओनली बोला गया कि सीबीटी एग्जाम आपके अक्टूबर से दिसंबर माह के बीच में कंडक्ट कराए जाएंगे। यानी कि अगर हम बात करें तो आपका ओनली यहाँ पर एक एग्जाम रहने वाला है सीबीटी का, और उसके बाद में आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो किया जाएगा। अगर हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात करें तो यह दोस्तों आपके फरवरी 2025 में कंडक्ट कराया जाएगा। यहाँ पर इन्होंने जो पूरा शेड्यूल है वो इन्होंने सबसे पहले ही जारी कर दिया गया। जैसे कि इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो फरवरी 2024 में जारी होगा। इसके ऑनलाइन आवेदन मार्च से अप्रैल में कंडक्ट कराए जाएंगे। अगर हम सीबीटी एग्जाम की बात करें तो यह दोस्तों आपका अक्टूबर से दिसंबर माह के बीच में आपका जो एग्जाम है वो लिया जाएगा। अगर हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात करें तो फरवरी 2025 में आपका डॉक्यूमेंट जो वेरिफिकेशन है वो रखा गया है।
नेक्स्ट दोस्तों प्लीज़ नोट में यहाँ पर आपको एक कुछ डिटेल मेंशन की गई है, जैसे कि इन्होंने बोला है कि इसका जो अगला नोटिफिकेशन है वो अप्रैल 2025 में ही जारी होगा। उससे पहले टेक्नीशियन पदों के लिए रेलवे द्वारा कोई भी यहाँ पर भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाएगा। जैसे ही यह 9000 पदों पर जो भर्ती निकाली गई है, इसका पूरा प्रोसेस होने के बाद जो छात्र यहाँ सेलेक्ट होंगे उन्हें ज्वाइनिंग देने के बाद यह दोस्तों नया जो आपका वैकेंसी है वो अप्रैल 2025 में निकाली जाएगी। इसके बारे में इन्होंने पूरा डिटेल से मेंशन किया गया है। अगर आपको नोटिफिकेशन का पीडीएफ चाहिए तो मैं इसका जो पीडीएफ है अपने टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा, तो वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको एक बार फिर बता दें कि यह नोटिफिकेशन आपका 31 जनवरी 2024 को जारी किया गया था, जिसमें आपको RAILWAY TECHNICIAN के टोटल 9000 पद दिए गए हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसके लिए कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। इसी के साथ दोस्तों टेक्नीशियन एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो जिन स्टूडेंट ने 10वीं कक्षा प्लस आईटीआई कर रखा है वह कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और जिन स्टूडेंट ने 12वीं प्लस आईटीआई कर रखी है वह कैंडिडेट भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों जिन स्टूडेंट ने आईटीआई नहीं कर रखी है बल्कि आपकी जो 12वीं कक्षा है वो पीसीएम में कर रखी है, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स में अगर आपने 12वीं कक्षा पास की हुई है तो वह कैंडिडेट भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बीटेक कैंडिडेट भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने किसी भी तरह का इंजीनियर में डिप्लोमा कर रखा है तो वह कैंडिडेट भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम एज की बात करें तो यहाँ पर आपकी जो एज है वो मैक्सिमम 30 वर्ष रखी गई है। इसके अलावा दोस्तों भारतीय नियमानुसार यहाँ पर एज रिलेशन भी दिया जाएगा, जैसे कि ओबीसी को 3 साल, एससी एसटी को यहाँ पर 5 साल, इस तरह से सभी कैटेगरी को यहाँ पर एज रिलेशन दिया जाएगा। अगर हम एग्जाम की बात करें तो एएलपी में आपके जो एग्जाम है वो यहाँ पर अलग-अलग आपको सीबीटी फर्स्ट और सीबीटी सेकंड आपका एग्जाम दिया गया है। लेकिन दोस्तों इनके द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है टेक्नीशियन पदों के लिए, उसके लिए आपका सीबीटी एक ही एग्जाम लिया जाएगा और उसका जो सिलेबस है वो जैसे ही इनका ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी होगा तो उसका सिलेबस भी जारी कर दिया जाएगा। अगर हम सैलरी की बात करें तो आपकी सैलरी पच्चीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार रुपये के लमसम आपकी जो सैलरी है वो रहने वाली है। इसी के साथ दोस्तों वैकेंसी संबंधित आपकी किसी भी तरह को क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही दोस्तों इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही डिटेल से नोटिफिकेशन जारी होगा तो इस पर मैं डिटेल से वीडियो बनाकर चैनल पर डाल दूंगा, तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों ऐसी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।